नमस्कार दोस्तों, bpsc mains को ध्यान में रखते हुए साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंतर्गत जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं उन सारे ही प्रश्नों को बारी बारी से कवर कराई जा रही है। आज इसी कड़ी में नेक्स्ट प्रश्न है, Bihar की प्रगति में प्राकृतिक आपदा एक प्रमुख बाधा है। आधुनिक प्रौद्योगिकी आपदा को नियंत्रित करने और आपदा प्रभाव को कम करने में कैसे मदद कर सकते हैं, उपयुक्त उदाहरण सहित स्पष्टीकरण कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। Bihar के डिजास्टर से संबंधित, डिजास्टर मैनेजमेंट से संबंधित हर साल bpsc में एक प्रश्न देखने के लिए ज़रूर मिलता है, तो इस बार के लिए ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो चलिए इसका एक हम लोग शानदार आंसर राइटिंग करने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले इंट्रो पार्ट में एक भूमिका के रूप में, परिचय के रूप में, आपदा किसे कहा जाता है, प्राकृतिक आपदा किसे कहा जा सकता है, या फिर आप मानव जनित आपदा किसे कहा जा सकता है, इसका एक शानदार डिफिनीशन आप यहाँ पे लिखने का जरूर प्रयास कीजिए Bihar के संदर्भ में। उसके बाद से यहाँ पे कह रहा है कि Bihar की प्रगति में प्राकृतिक आपदा एक प्रमुख बाधा है। इसका मतलब है आपको दिखाना है जितना भी प्राकृतिक आपदा है उन सारे ही प्राकृतिक आपदा को बताने की कोशिश करना, जैसे बाढ़ हो गया, सूखा हो गया, वज्रपात हो गया, भूकंप हो गया, ऐसे बहुत सारे जो प्राकृतिक आपदा यहाँ पे हैं उनको यहाँ पे बारी बारी से दिखाना है। और सिर्फ उसी को दिखाना नहीं है, ठीक है, उसके कह सकते हैं कि समाधान करने के भी यहाँ पे कोशिश करना है। तो पहला जो ठीक है क्वेश्चन का जो पार्ट है कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पे दूसरा जो पार्ट है कि आधुनिक प्रौद्योगिकी जो है आपदा को नियंत्रित करने और आपदा प्रभाव को कम करने में कैसे मदद कर सकते हैं। देखिए डिजास्टर है, इसे रोका नहीं जा सकता है, लेकिन इसकी इंटेंसिटी को कम जरूर किया जा सकता है, यहीं पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके। तो अब जो भी यहाँ पे प्रयास किया गया है, यहाँ पे क्या-क्या उपाय किया जा सकता है। सपोज करिएगा आप एस डी एम बन गए, डी एम बन गए किसी एक एरिया का, अगर इन सारी चीज़ों के बारे में अगर पता नहीं होगा तो फिर उसके प्रभाव को आप कैसे कम करेंगे, एक कुशल प्रशासक आप साबित नहीं होंगे, ठीक है। तो इसीलिए जानना बेहद ज़रूरी है। उसके बाद से आपको बताना है निष्कर्ष। अब निष्कर्ष में आप टिप्पणी कर सकते हैं, जो भी इसके चैलेंजेज है समाधान के रूप में, ठीक है, टिप्पणी यहाँ पे कर, जरूर कर सकते हैं। अब आइए हम लोग यहाँ पे बात करते हैं परिचय के रूप में डिजास्टर मैनेजमेंट अर्थात आपदा किसे कहा जाता है। तो यहाँ पे सिंपल आपको बताने की कोशिश करना है आपदा का मतलब क्या होता है। आपदा का मतलब यहाँ पे एक बहुत ही यहाँ पे बड़ा हो जाएगा विध्वंस, विध्वंसकारी घटना, विध्वंसकारी घटना। अब ये यहाँ पे प्राकृतिक भी हो सकता है, जैसे कि बाढ़, सूखा, भूकंप, इस पे तो मानव का किसी भी प्रकार से कंट्रोल नहीं है। लेकिन सपोज करिए यहाँ पे कई जगह दुर्घटनाएँ देखने के लिए मिलती हैं, प्लेन क्रैश हो जाता है तो वो भी कहीं डिजास्टर से कम थोड़े हैं। तो प्रकृति के साथ साथ मानव जनित भी होता है, मानव जनित भी होता है। और जब भी इस प्रकार की घटनाएँ यहाँ पे होगी तो बड़े मात्रा में यहाँ पे जान माल की क्षति होगी, जान माल की क्षति होगी, पर्यावरण यहाँ पे पूरी तरीके से प्रभावित होगा, सामाजिक संतुलन पूरी तरीके से बिगड़ते आएगा। सपोज करिए कहीं बाढ़ आ गया तो फिर वहाँ पे समस्या होगी कि नहीं होगी, पूरी सामाजिक व्यवस्था वहाँ पे चौपट हो जाएगी, लोग माइग्रेट करने लग जाएंगे, तो सामाजिक व्यवस्था भी इससे पूरी तरीके से प्रभावित होगी। अब इसी आपदा को लेके यहाँ पे आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 में, आपदा प्रबंधन 2005 में एक कह सकते हैं कि डिफिनीशन तय किया गया कि कहीं भी अगर बड़े रूप में यहाँ पे विध्वंस हो रहा है या फिर विपत्ति हो रहा है, विपत्ति आ रही है, ठीक है, या फिर बेहद ही गंभीर यहाँ पे दुर्घटना या फिर कोई यहाँ पे ट्रेजिडी यहाँ पे हो रही है, तो उसी को यहाँ पे क्या कहा जाएगा, आपदा कहा जाएगा। अब इसमें मानव जीवन की बहुत बड़ी यहाँ पे हानि होगी, स्वाभाविक सी बात है। लेकिन वर्तमान में अगर हम लोग Bihar की बात करें, वर्तमान में हम लोग Bihar की बात करें तो Bihar में सबसे अधिक आपको प्राकृतिक आपदा ही देखने के लिए मिलेगा। Bihar में बड़े पैमाने पे प्राकृतिक आपदाओं का प्रभाव रहता ही रहता है। अब यहाँ पे कई सारे जो इसके, ठीक है, फैक्टर हैं, जैसे बाढ़, सूखा, भूकंप, बिजली, ये सारे आपको देखने के लिए मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। वर्तमान समय में अगर देखा जाए तो Bihar का लगभग 72% के आसपास बाढ़ से प्रभावित क्षेत्र है। इसके साथ साथ 50% जो क्षेत्र है यहाँ पे सूखा से प्रभावित क्षेत्र है, अर्थात Bihar दोहरी आपदाओं से यहाँ पे पूरी तरीके से मार यहाँ पे झेल ही रहा है। इसीलिए कहा जाता है कि उत्तर Bihar हमेशा बाढ़ में डूबा होता है, तो वहीं यहाँ पे दक्षिण Bihar पूरी तरीके से सूखा प्रभावित क्षेत्र है, तो समस्या यहाँ पे होती ही होती है। अब आइए हम लोग नेक्स्ट सेगमेंट में बात करते हैं Bihar में प्रमुख प्राकृतिक आपदा एवं प्रगति में बाधक। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बिल्कुल सिंपल सा यहाँ पे कारण है, जो भी कारणों को भी मैंने दिखाने का प्रयास किया, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे बाढ़ हो गया, सूखा हो गया, वज्रपात हो गया, भूकंप एवं तूफान हो गया, ठीक है। अब आइए हम लोग देखते हैं बाढ़, बाढ़ किस तरीके से Bihar को प्रभावित करता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जो हिमालय का जो भी एरिया है यहाँ पे।
यहाँ पे हिमालय का जो भी एरिया है, खासकर जो शिवालिक रेंज है, शिवालिक के साथ साथ ऊपर ऊपर मध्यम हिमालय, बृहद हिमालय, अब ऊपर से बहुत सारी जो नदियाँ देख पा रहे हैं यहाँ पे, बहुत ही तीव्र ढलान यहाँ पे होती ही होती है। तो तीव्र ढलानों से आएगी तो स्वाभाविक सी बात है कि उसकी यहाँ पे स्पीड पूरी तरीके से बढ़ जाएगी और यह स्पीड को और अधिक तब यहाँ पे बढ़ा देता है। यहाँ पे देखेंगे नेपाल के लोग यहाँ पे वनों की जो कटाई है, जंगलों की जो कटाई है, अंधाधुंध यहाँ पे कटाई कर रहे हैं, अंधाधुंध कटाई कर रहे हैं। यहाँ पे हम लोग रोक नहीं लगा सकते हैं, दूसरे देश के हैं, नेपाल के लोग अपने वनों को काट रहे हैं तो यहाँ पे हम कैसे रोक लगा सकते हैं। एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के माध्यम से वहाँ पे उनको कंट्रोल किया जा सकता है, ज़बरदस्ती नहीं किया जा सकता है। अब यहाँ पे वन रहता तो पानी के प्रवाह को कम कर सकता था, लेकिन वन है ही नहीं, बड़ी मात्रा में वनों को ख़त्म कर दिया गया है। तो इससे क्या होता है कि पानी और फ्रीली स्टेट में, खासकर इधर कोसी जैसी नदियाँ हैं, यहाँ पे कोसी हो गया, इधर गंडक हो गया, ठीक है, बीच में कई सारी नदियाँ हैं, बागमती हो गया, ठीक है, कमला नदी हो गया, ऐसे बहुत सारे जो नदियाँ हैं आपको यहाँ पे दिखाई देगी। तो जिसके वजह से यहाँ पे होगा क्या, जो भी उत्तर Bihar का जो क्षेत्र है, उत्तर Bihar का यहाँ पे बहुत बड़ा जो एरिया है आपको, बहुत बड़ा जो एरिया है आपको पूरी तरीके से बाढ़ प्रभावित क्षेत्र देखने के लिए मिलेगा, बाढ़ प्रभावित क्षेत्र देखने के लिए मिलेगा। अर्थात यहाँ पे आप कह सकते हैं कि लगभग, ठीक है, 19 जिलों में यहाँ पे लगभग 19 जिले को ये अफेक्टेड करता है। कोसी नदी की मैं बात कर रहा हूँ, इसके अलावा जो भी नदियाँ हैं और आसपास के, जैसे इधर महानंदा भी है, तो ये भी बहुत बड़ी समस्या का यहाँ पे कारण है। तो समस्या होती ही होती है, हर घरों में यहाँ पे देखेंगे तो पानी चला जाता है। तो घरों में जब पानी चला जाएगा तो व्यक्तियों का जो भी यहाँ पे कृषि वाला जो क्षेत्र है, उद्योग वाला क्षेत्र है, वो तो पूरी तरीके से यहाँ पे डूब ही जाएगा। घरों में पानी घुसने का मतलब है यहाँ पे कि अब वहाँ पे आजीविका का साधन बहुत अधिक बचा नहीं है। तो समस्या यहाँ पे ध्यान रखिएगा होती ही होती है, बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ पे होती है। कई सारी नदियाँ हैं, जैसे कि इधर से हम लोग देखने का प्रयास करें, ठीक है, इधर मैंने लिखा है यहाँ पे गंडक, गंडक के साथ साथ यहाँ पे, ठीक है, बूढ़ी गंडक, बूढ़ी गंडक, उसी तरीके से यहाँ पे बागमती, बागमती के साथ साथ हो जाएगा कोसी नदी, जिसे Bihar का शोक भी बोला जाता है, महानंदा नदी, ऐसे बहुत सारी नदियों के द्वारा समस्या, ठीक है, पैदा होती ही होती है। तो अब यही करना है आपको कि इससे जो किस प्रकार से Bihar अफेक्टेड होता है, थोड़ा उसका हम लोग आकलन करने का प्रयास करते हैं। देख पा रहे हैं यहाँ पे ना, क्योंकि अब दक्षिण जो Bihar है इधर बड़े मात्रा में क्या है, सूखा प्रभावित क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा, सूखा प्रभावित क्षेत्र है। अभी देखेंगे हम लोग किस तरीके से साइंस एंड टेक्नोलॉजी का प्रयोग करके, ठीक है, इन उत्तर की नदियों को दक्षिण में हम लोग इंटरलिंकिंग के माध्यम से जोड़ सकते हैं, जिसके वजह से इधर भी सिंचाई के साधन पूरी तरीके से उपलब्ध हो पाए। तो यहाँ पे नेक्स्ट हम लोग देखने का प्रयास करते हैं Bihar में बाढ़ से होने वाली हानि। Bihar में बाढ़ से होने वाली हानि, चूँकि सबसे बड़ा डिजास्टर जो है, ठीक है, बाढ़ ही एक तरीके से Bihar में देखा जाए तो। तो यहाँ पे देखने का प्रयास कीजिए। राज्य में अगर देखा जाए तो कुल जो बाढ़ प्रभावित जो क्षेत्र है, लगभग यहाँ पे अड़सठ हज़ार आठ सौ वर्ग किलोमीटर वर्ग किलोमीटर बहुत बड़ा ये एरिया होता है, ध्यान रखिएगा। जो राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का देखा जाए तो 73.06 परसेंट देख पा रहे हैं यहाँ पे, लगभग यहाँ पे देखा जाए तो तीन हिस्सा Bihar का पूरी तरीके से बाढ़ से प्रभावित ही होता है। अब यहाँ पे देखेंगे तो उत्तर Bihar में, ध्यान रखिएगा, उत्तर Bihar में लगभग जो नॉर्थ Bihar में जो जनसंख्या जो अफेक्टेड होती है, लगभग 76 प्रतिशत जो जनसंख्या होती है ये किसी न किसी कारण की वजह से यहाँ पे, ठीक है, बाढ़ से प्रभावित जो क्षेत्र है यहाँ पे यहाँ पे इनको अफेक्ट यहाँ पे डालता ही डालता है। वैसे ही यहाँ पे देखेंगे तो भारत का, ध्यान से देखते चलिए, भारत का लगभग पूरा का पूरा जो क्षेत्रफल, ठीक है, जो भूमि का जो क्षेत्रफल है, सॉरी, जो बाढ़ का जो, ठीक है, बाढ़ भूमि वाला जो क्षेत्रफल है, लगभग यहाँ पे 400 लाख हेक्टेयर, 400 लाख हेक्टेयर, देख पा रहे हैं यहाँ पे 400 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में Bihar का जो सिर्फ और सिर्फ देख पा रहे हैं कितना क्षेत्रफल है, लगभग यहाँ पे मान के चलिए सत्तर हज़ार किलोमीटर। टोटल कितना है? 400 लाख किलोमीटर, 400 लाख किलोमीटर। कुल यहाँ पे अगर प्रतिशत निकालेंगे तो ये हो जाएगा लगभग 17.2, ध्यान रखिएगा 17.2 प्रतिशत के आसपास, 17.2 प्रतिशत के आसपास। इस प्रकार देखा जाए तो पूरा का पूरा जो भारत में जो बाढ़ प्रभावित जो पॉपुलेशन है, ध्यान से देखते चलिए, बाढ़ प्रभावित पॉपुलेशन है उसका 22 प्रतिशत, उसका 22 प्रतिशत जो हिस्सा है वो Bihar में यहाँ पे निवास करती है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Bihar में कितनी समस्या है यहाँ पे। Bihar आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 में कुछ डेटा यहाँ पे दिया गया, जिसमें बताया गया कि 14 जो जिला है Bihar का बुरी तरीके से बाढ़ से प्रभावित है और यहाँ पे बड़ी मात्रा में फसलों को नुकसान पहुँचा है। लगभग सात करोड़ के आसपास फसलों को नुकसान पहुंचा हुआ है और जो सार्वजनिक संपत्ति है लगभग तीन हज़ार दो सौ इक्यासी करोड़ के आसपास इनका नुकसान हुआ है। तो आप इसी से अंदाज़ा यहाँ पे लगा सकते हैं कितनी बड़ी मात्रा में समस्या हुई है। ठीक है, तो यहाँ पे एक हमने एक जनरलाइज एक डेटा लेने का प्रयास किया भारत के परिप्रेक्ष्य में। कुल मिला के यहाँ पे आप देखने का प्रयास कीजिए कि पूरे भारत का जो बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है लगभग सत्रह परसेंट के आसपास सिर्फ और सिर्फ Bihar से है। पूरे भारत में बाढ़ प्रभावित जितने लोग हैं उसमें से बाईस परसेंट जो लोग हैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे Bihar से बिलोंग करते हैं। अब यहाँ पे इसका कारण क्या-क्या है, बाढ़ का कारण क्या है, बाढ़ का कारण क्या है? तो बाढ़ का कारण बहुत सारा कारण है। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पे Bihar का भौगोलिक क्षेत्र, Bihar का भौगोलिक क्षेत्र, और इस भौगोलिक क्षेत्र को तो बदला नहीं जा सकता है ना। Bihar को शिफ्ट करके तो हम लोग कहीं और ले जाके नहीं जा सकते हैं। Bihar ठीक है भौगोलिक लोकेशन के दृष्टिकोण से तो वहीं फिक्स है पूरी तरीके से, तो ये समस्या है ही। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे देखा जाए तीव्र ढलान, तीव्र ढलान, जो भी हिमालय नदियाँ हैं उसकी ढलान में बड़ी यहाँ पे तीव्रता है। और तीसरा कारण हो जाएगा नेपाल में अंधाधुंध, अंधाधुंध वनों की कटाई की वजह से सब हो रहा है। इसके अलावा यहाँ पे देखेंगे तो भारी बारिश, खासकर पहाड़ों के जो ठीक है जो ढलान वाला क्षेत्र होता है वहाँ पे वर्षा की मात्रा सबसे अधिक होती है, तो सीधे वो ठीक है ढलान से होके वो सीधे मैदानी इलाकों में आएगी, ढलानों की तरफ आएगी। इसके अलावा यहाँ पे हो जाएगा जल ग्रहण क्षेत्र में वनों की कटाई, जल ग्रहण क्षेत्र में वनों की कटाई देखते हैं ना यहाँ पे खासकर जो मैदानी भागों को काटने से रोकने के लिए वनों की वह बड़े मात्रा में रोपाई की जाती है। तो यहाँ पे वही है जलग्रहण क्षेत्र में वनों की कटाई अगर कर लिया जाएगा तो फिर वहाँ पे पानी को रोकने के लिए, उस बहाव को रोकने के लिए कुछ रहेगा ही नहीं, समस्या आएगा ही आएगा। इसके अलावा तटबंधों का, ठीक है, जो भी तटबंध है उसका जो घनत्व है यहाँ पे, घनत्व है यहाँ पे कम है। जितना बड़ा यहाँ पे ठीक है क्षेत्रफल यहाँ पे होना चाहिए उतना बड़ा यहाँ पे नहीं है। खासकर उत्तर भारत में चीज़ आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर हमने बाढ़ से रिलेटेड सारे चीज़ों को देखने का प्रयास किया। अब आइए हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे सूखा की। तो सुखाड़ भी समस्या है यहाँ पे, उत्तर Bihar में समस्या देखा हमने बाढ़ का, तो वहीं यहाँ पे दक्षिण जो Bihar है देखेंगे तो सूखे की मार यहाँ पे झेलता है। सूखे की मार दक्षिण।
Bihar, ठीक है। क्योंकि Bihar की जो यहाँ पे पूरी तरीके से जो, ठीक है, जलवायु है, अगर देखा जाए तो मानसून पे आधारित, ध्यान रखिएगा, मानसून पे आधारित जलवायु है, अर्थात मानसून पे आधारित यहाँ पे Bihar में कृषि की जाती है और समस्या यहाँ पे होती है, खासकर Bihar के दक्षिण क्षेत्र में बारिश के कमी के कारण हर दो तीन वर्षों में देखेंगे, हर दो तीन वर्षों में, दो से तीन वर्षों में सुखाड़ की समस्या यहाँ पे होगी होगी। अर्थात Bihar के क्षेत्रों में अच्छी खासी वर्षा तभी होती है जब मानसून बहुत स्ट्रांग हो यहाँ पे, तब जाके उधर जो, ठीक है, पहाड़ी क्षेत्र है उन क्षेत्रों पे यहाँ पे जा पाती है, ठीक है। चूँकि Bihar की जो संरचना है, देखिए गंगा नदी का जो बहाव है बीच से इधर, बीच से वो इधर तो आपको पूरा पूरा ढलान ही है, लेकिन इधर जो पहाड़ी जो क्षेत्र है यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल मैंने एक कराह आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है, जिसमें मीठा वगैरह बनता है, तो बिल्कुल आपको इधर भी ऊंचा वाला क्षेत्र है, इधर भी ऊंचा वाला क्षेत्र है, तो बीच का जो एरिया है यही है, क्या है, ढाल है यहाँ पे कुछ इस टाइप का, ठीक है। तो ये भी एक समस्या का कहीं ना कहीं यहाँ पे कारण है, इसीलिए यहाँ पे जो भी नदियाँ उत्तर भारत, सॉरी उत्तर Bihar और दक्षिण Bihar से, वो सारी नदियाँ यहाँ के गंगा नदी में यहाँ पे मिलती हैं। तो सूखा को हमने देख लिया। अब यहाँ पे देखा जाए तो राज्य में सूखे की जो समस्या है बहुत तेज़ी से यहाँ पे बढ़ रही है, ये किसी से छुपा नहीं है। अगर हम लोग कुछ डेटा की बात करें तो जैसे यहाँ पे 2009 में सूखे की समस्या इतनी गंभीर थी यहाँ पे, खासकर पूर्वोत्तर एवं, ठीक है, मध्य कह सकते हैं कि, ठीक है, जो मध्य वाला जो Bihar वाला जो भाग है वहाँ पे जल की कमी के कारण जो खड़ी फसल का, खड़ी फसल का भारी यहाँ पे नुकसान होगा। राज्य में लगभग देखा जाए तो 20% क्षेत्र जो है मैंने बताया था आपको सूखा से ग्रसित है। तो ये भी Bihar की प्रगति में देखा जाए तो सूखा एक बहुत बड़ी समस्या उत्पन्न करती ही करती है। तो यहाँ पे इस डेटा को थोड़ा सा आप लोग एग्जाम में लिखने का ज़रूर प्रयास कीजिएगा, ठीक है। अब आइए हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं वज्रपात को लेके। ये भी एक बहुत बड़ी समस्या का कारण है, माने अनिश्चित मौत जिसे बोला जाता है, ठीक है, कहाँ पे वज्रपात किस पे गिर जाए ये कोई नहीं जान सकता है यहाँ पे, ठीक है। तो वर्तमान समय में इसकी जो दर है, इसकी जो इंटेंसिटी है, ये बढ़ गई है और इसकी वजह से यहाँ पे Bihar में मौतों की संख्या बहुत अधिक हो चुकी है, ठीक है। वर्तमान में देखा जाए तो हर साल लगभग 2500 के आसपास लोगों की यहाँ पे मृत्यु हो जाती है। अब ये सब जो सिर्फ नंबर नहीं है 2500, अगर एक फैमिली का कोई व्यक्ति अगर मारा जा रहा है तो उसके साथ साथ सोचिए कितने सारे लोगों की यहाँ पे समस्या होगी। तो कहीं ना कहीं ये क्या डिजास्टर से कम है, ये खुद सोच के आप देख लीजिए। जान माल की क्षति यहाँ पे भी होती ही होती है। उसी तरीके से यहाँ पे हो जाएगा भूकंप और तूफान, ध्यान रखिएगा भूकंप और तूफान। तो भूकंप का जो जोन जो निर्धारित किया गया है, जैसे कि फाइव, ठीक है, फाइव फोर, थ्री, टू, जिसमें थ्री और टू, ठीक है, कह सकते हैं कि थोड़ा सा एक कम इंटेंसिटी वाला जोन है, कम खतरनाक वाला जोन है, लेकिन फाइव और फोर ये बहुत ही खतरनाक वाला जोन है। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि Bihar इन दोनों ही जोन में आता है, Bihar इन दोनों ही जोन में आता ही आता है। आए दिन Bihar में भूकंप के झटके यहाँ पे लगते ही लगते हैं। आप देखेंगे, ठीक है, हिस्ट्री वगैरह पढ़ेंगे तो कई बार Bihar में भूकंप यहाँ पे आ चुका है, कई बार, खासकर मुजफ्फरपुर मुजफ्फरपुर वाला जो एरिया है, उत्तर Bihar का जो एरिया है, तो वहाँ पे समस्या यहाँ पे होती ही होती है। इसके अलावा है आंधी और तूफान, खासकर देखेंगे तो मानसून के ठीक पहले बहुत तेज़ी से जो, ठीक है, पवनें जो चलती है उसके वजह से बहुत भारी समस्या आती है। या फिर, ठीक है, ठंडी के दिनों में भी देखेंगे यहाँ पे, खासकर जब वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का जब इफेक्ट रहता है तब भी यहाँ पे समस्या होती होती है। बहुत सारे फसलें इसमें क्या हो जाती है, पूरी तरीके से बर्बाद हो जाती है। देखा जाए तो दो हज़ार बीस इक्कीस में, दो हज़ार बीस इक्कीस में लगभग यहाँ पे तूफान से लगभग चार सौ, ठीक है, उनसठ लोगों के आसपास, चार सौ उनसठ लोगों के आसपास, ठीक है, मृत्यु होने का यहाँ पे सूचना मिला हुआ था, ठीक है। जैसे तूफान वाला जो क्षेत्र है, खासकर नीचे वाला जो एरिया है, जैसे कि गया हो गया, सारण हो गया, ठीक है, गंगा के किनारे, उसी तरीके से यहाँ पे जमुई, जमुई, रोहतास, औरंगाबाद, औरंगाबाद, बांका, बांका, ये उसी तरीके से यहाँ पे देखेंगे तो लगभग आपको 25 से अधिक जो ऐसे ज़िला मिल जाएगा जहाँ पे तूफान बड़ी मात्रा में आते हैं, लोगों को, ठीक है, बड़ी मात्रा में ये मौत दे जाता है। अब नेक्स्ट भाई ये बात करते हैं आधुनिक प्रौद्योगिकी एवं प्राकृतिक आपदा के क्षेत्र में किया गया प्रयास, या फिर आधुनिक प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके प्राकृतिक आपदाओं का किस प्रकार से नियंत्रण किया जा सकता है, थोड़ा इसे आप लोग समझने का यहाँ पे प्रयास कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को, जैसे कि ज़रूरी क्यों है साइंस एंड टेक्नोलॉजी का प्रयोग यहाँ पे ज़रूरी क्यों है। इसके अलावा जो प्रयास किया जा रहा है इसको रोकने के लिए, सैटेलाइट एवं रिमोट सेंसिंग क्या है, वायरलेस कम्युनिकेशन क्या है, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना क्या है, लिफ्ट सिंचाई परियोजना क्या है, डेटा लॉगिंग डिवाइस क्या है। तो ऐसे जो भी यहाँ पे प्रयास यहाँ पे किया जा रहा है इसको हम लोग देखने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ पे ज़रूरी क्यों है, ठीक है। तो ज़रूरी अब सिंपल सी बात है यहाँ पे उसको कम करना, आपदा को ध्यान रखिएगा, ठीक है।
आपदा को शुरुआत ही मैंने एक बात बोला हुआ था, आपदा को पूरी तरीके से यहाँ पे रोका नहीं जा सकता है, ध्यान रखिएगा, रोका नहीं जा सकता है, बल्कि इसकी जो इंटेंसिटी को इंटेंसिटी को यहाँ पे कम ज़रूर किया जा सकता है। एक बेहतरीन मैनेजमेंट के माध्यम से, बेहतरीन मैनेजमेंट के माध्यम से जल्दी इसको रिकवरी किया जाने का प्रयास किया जा सकता है, रिकवरी किया जाने का प्रयास किया जा सकता है। अब यहाँ पे ज़रूरी क्यों है, तो यहाँ पे जो अलग-अलग डिपार्टमेंट के यहाँ पे लोग होते हैं, जैसे कि बचाव दल हो गया, बहुत सारा जो पेशेवर चिकित्सक हो गया, इन लोगों के पास अगर सोचिए कि अगर प्रौद्योगिकी अगर नहीं हो, डेवलपमेंट, ठीक है, प्रौद्योगिकी यहाँ पे हाई फाई प्रौद्योगिकी नहीं हो तो समस्या यहाँ पे आएगी ही आएगी। तो यहाँ पे ज़रूरी है कि जो भी यहाँ पे बचाव दल है, बचाव दल के पास, डॉक्टरों के पास मॉडर्न यहाँ पे टेक्नोलॉजी होना चाहिए, जिसके वजह से वे लोग, ठीक है, पूरी तरीके से बेहतर मैनेजमेंट यहाँ पे कर सकें। इसके अलावा यहाँ पे हो सकता है कि आपदा प्रबंधन में विज्ञान एवं जो प्रौद्योगिकी की जो भूमिका है यहाँ पे आपदाओं के कारण को बेहतर ढंग से समझने में यहाँ पे मदद करेगा। जो भी यहाँ पे कारण है, जैसे कि मानसून का कारण क्या है, अगर हरिकेन आ रहा है, टोरेंटो आ रहा है, अलग-अलग क्षेत्रों में विली विली टाइफून आप लोगों ने नाम जरूर सुना, तो उसका कारणों देखिए हम लोगों ने अगर जान लिया है तो बहुत हद तक उसके प्रभाव को हम लोग कम कर सकते हैं। कब आता है, किस समय आता है, कौन-कौन क्षेत्र प्रभावित होता है, तो पहले वहाँ पे अलर्ट यहाँ पे जारी किया जा सकता है। तो इस चीज़ को आपको समझने का ज़रूर प्रयास कीजिएगा, ठीक है। कारणों का, ठीक है, आ, मतलब कह सकते हैं कि जानकर उसको प्रयास करके यहाँ पे उसका निवारण का उपाय किया जा सकता है। निवारण कौन-कौन सा उपाय यहाँ पे किया जा सकता है। इसके अलावा यहाँ पे हो जाएगा कि जो भी आपदा का यहाँ पे निगरानी यहाँ पे किया जा सकता है। निगरानी कब किया जाएगा? जब हमारे पास मॉडर्न टेक्नोलॉजी रहेगा तभी तो हम निगरानी कर सकते हैं, तभी तो हम भविष्यवाणी किया जा सकता है कि इस समय कुछ यहाँ पे होने वाला है। लेकिन ध्यान रखिएगा ये सारे खासकर भूकंप जैसे आपदाओं में तो बहुत अधिक प्रभावी नहीं होगा, क्योंकि भूकंप कब आएगा कहाँ आएगा अभी भी सारा जो विज्ञान है कहीं ना कहीं यहाँ पे फेल हो जाता है। पृथ्वी के अंदर क्या चीज़ें समस्याएं होती हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे देखा जाए तो आपदाओं के कारण को बेहतर ढंग से समझने में, आपदाओं की तैयारी में, आपदाओं के प्रभाव निगरानी में, भविष्यवाणी करने में जो मैंने सारा ही बातों को मेंशन करने का यहाँ पे प्रयास किया है, ताकि इसके जितना हो सके इसके जोखिम को, इसके जोखिम को जितना हो सके इसको यहाँ पे कम किया जा सके, बेहतरीन मैनेजमेंट के माध्यम से इसका जल्दी से जल्दी यहाँ पे प्रबंधन किया जा सके।
अब यहाँ पे अगली जो पहल है सैटेलाइट एंड रिमोट सेंसिंग, ध्यान रखिएगा सैटेलाइट एंड रिमोट सेंसिंग मैंने बताया हुआ था। वैसे क्षेत्र यहाँ पे दूरवर्ती क्षेत्र, कोई भी क्षेत्र जल्दी से यहाँ पे क्या होगा, सैटेलाइट के माध्यम से वहाँ के करेंट जो सिचुएशन है उसको ये बता देगा। जैसे कि यहाँ पे समझने का प्रयास कीजिए, यह तकनीक आपदा नियंत्रण में सभी चरणों को, जो भी यहाँ पे चरण होता है आपदा में, ठीक है, सभी चरणों को पूरी तरीके से सूचना प्रदान करने का कार्य करता है। जैसे कि सपोज करिए कोई आपदा यहाँ पे आ रहा है तो उसके लिए पूर्व तैयारी करना ज़रूरी है। अब जो भी वहाँ पे, ठीक है, जिस राज्य में आ रहा है वहाँ का सीएम, डीएम सब कोई मिल के यहाँ पे तैयारी करेगा, पूर्व तैयारी। इसके साथ साथ यहाँ पे पूर्व चेतावनी देना बहुत ज़रूरी है ताकि जितना हो सके जान माल की क्षति को यहाँ पे कम किया जा सके, जितना तेज़ी से हो सके यहाँ पे राहत रिलीफ प्रदान किया जा सके, पुनर्वास को यहाँ पे मैनेजमेंट किया जा सके। सोचिए तो तटवर्ती इलाका है या Bihar का कोई ऐसा इलाका है जहाँ पे लग रहा है कि तेज़ी से वहाँ पे तूफान आ रहा है, तो फिर वहाँ से लोगों को एक जगह से दूसरे जगह कहीं न कहीं यहाँ पे, ठीक है, ले जाके उसको, ठीक है, पुनर्वास करने की यहाँ पे ज़रूरत है। न्यूनीकरण की सूचना यहाँ पे दी जानी चाहिए। न्यूनीकरण अर्थात जैसे ठीक हुआ तो जल्दी से जल्दी ये बातें भी फैलाना जरूरी है कि देखो अब ठीक हो गया। तो कुल मिला के सारा जो कारण है यहाँ पे ध्यान रखिएगा, इस सैटेलाइट एंड रिमोट सेंसिंग के माध्यम से अगर हम लोग पहले सूचना दे दें तो कितना ठीक रहेगा। सोचिए नदियों का जल स्तर बढ़ रहा है, नदियों का जल स्तर बढ़ रहा है, रात में लोग सोए थे, जैसे कि कुछ साल पहले हुआ था 2003 या 4 के आसपास, मुझे जहाँ तक ध्यान है, Bihar में जब कोसी नदी जब वहाँ पर, ठीक है, पूरी तरीके से Bihar का शोक जो हो गई थी, डैम को तोड़ते हुए सारा जिलों को प्रभावित कर दिया था उसने। सोचिए क्या हाल हुआ होगा उस समय। तो अगर पहले इन सारे ही चीज़ों को अगर, ठीक है, आगाह कर दिया जाए लोगों के बीच में जाके, तो लोग यहाँ पे अलर्ट रहेंगे। उसके बाद से यहाँ पे नेक्स्ट है कि जब भी ये सब चीज़ें यहाँ पे होगी, देख पा रहे हैं ना, यहाँ पे नदियों का जल स्तर बढ़ रहा है, जल स्तर बढ़ रहा है, तो प्रशासन के द्वारा इनको यहाँ पे ट्रांसफ़र किया जा सकता है। ट्रांसफ़र पुनर्वास के लिए यहाँ पे एक जगह से दूसरे जगह तक, ठीक है, चेतावनी दे के वहाँ पे शिफ्ट होने के लिए बोला जा सकता है, ठीक है। तो कुल मिला के आपको यही समझना है कि देखिए इसके रोका नहीं जा सकता है पूर्णतः, बस यही कोशिश करना है कि इसके माध्यम से इसके प्रभाव को जितना कम हो सके उतना यहाँ पे क्या करना है, कम करने का यहाँ पे प्रयास करना है। ध्यान रखिएगा, कम करने का प्रयास करना है। इसके अलावा इसी के माध्यम से हो सकता है कि भौगोलिक जो सूचना प्रणाली, भौगोलिक सूचना प्रणाली के माध्यम से जो भी कह सकते हैं कि वैज्ञानिक प्रबंधन है या फिर जो नीति है, ये सुदूर जो संवेदी आंकड़ों को या स्थानीय से इसको प्रभावी या कुशल बनाने का कार्य किया जा सकता है। जो भी इसका डेटा है, किसी सपोज करिए कि सैटेलाइट रिमोट सेंसिंग का डेटा आया, ठीक है, किसी स्पेशल भौगोलिक लोकेशन के आधार पे आया कि यहाँ पे यहाँ पे बाढ़ अधिक आने वाला है, चेतावनी देना यहाँ पे ज़रूरत है, तो इसकी यहाँ पे कार्यकुशलता क्या होगी, कुछ और ही यहाँ पे होगी। तो वही सारी बातें हैं आपको, ठीक है, बस यहाँ पे इन सारे पॉइंटों को लिख देना है एग्जाम में जाके। उसके बाद से हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे वायरलेस कम्युनिकेशन का। नाम ही जैसे यहाँ पे वायरलेस कम्युनिकेशन का, इसी को यहाँ पे बोला जाता है रियल टाइम। रियल टाइम अर्थात इंस्टेंट, एक भी सेकेंड इधर उधर नहीं, ठीक है। रियल टाइम में यह बहुत अधिक यह सहायता करता है। सपोज करिए यहाँ पे कहीं पे अगर हरिकेन आ गया, हरिकेन आ गया, ठीक है, टोर्नेडो आ गया, टोर्नेडो आ गया, इसके अलावा तड़ित झंझा, तड़ित झंझा, भारी वर्षा, भारी वर्षा, सूखा, हिमपात, हिमपात, तेज हवा, ऐसे बहुत सारे जो भी यहाँ पे जोखिम भरा जो चीज़ हो, जोखिम भरा चीज़ हो यहाँ पे, वहाँ पे चेतावनी इंस्टेंट यहाँ पे तेज़ी से यहाँ पे दिशा जा सकती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, तेज़ी से दी जा सकती है। तो इसके द्वारा दिया गया जो भी दिशा निर्देश है, जो भी सूचना है, जो भी सेवाएं प्रदान की जा रही है, लोगों को इंस्टेंट जितना जल्दी हो सके जगह को खाली करने में, जगह को खाली करने में मदद मिलेगी, जिसके वजह से उसकी हानि को यहाँ पे कम किया जा सके। उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। तो जगह जगह यहाँ पे होना चाहिए, खासकर Bihar में, उत्तर Bihar में तो बिल्कुल होना चाहिए, ताकि उसके फ्लो को, पानी के तेज बहाव को यहाँ पे रोका जा सके। तो उसके लिए बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना का निर्माण बेहद ज़रूरी है। इसके तहत यहाँ पे ध्यान रखिएगा, नदियों पे, नदियों पे बड़े स्तर पे यहाँ पे डैम बनाना चाहिए। ये हर जगह देखिए कारगर साबित नहीं होगा। मैदानी इलाकों में डैम बनाने से क्या फ़ायदा है, ढलानी इलाकों में बनाना पड़ेगा, खासकर बरसात के दिनों में, ताकि इसकी हानि को यहाँ पे कम किया जा सके। जब भी देखिए बहुउद्देशीय नदी परियोजना का विकास किया जाता है तो एक यहाँ पे उद्देश्य नहीं है, नाम ही है बहुउद्देशीय परियोजना। इससे यहाँ पे बिजली का भी निर्माण किया जा सकता है।
सिंचाई के साधन को भी अपनाया जा सकता है। जैसे कि कोई उच्च क्षेत्र है, उच्च क्षेत्र है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, कोई अगर उच्च क्षेत्र है तो उच्च क्षेत्रों में आसानी से पानी पहुँचाया जा सकता है। जैसे कि अगर सोचिए कि अगर इन नदियों को अगर दक्षिण Bihar तक ले जाया जाए तो आसानी से वहाँ पे भी बाढ़ एवं सूखे जैसी समस्या को ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैंने उत्तर Bihar में बाढ़ की समस्या खत्म हो जाएगी और दक्षिण Bihar में जाके सूखे की समस्या यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो इसको बहुत हद तक यहाँ पे नियंत्रित किया जा सकता है। जैसे कि एग्जाम्पल के माध्यम से समझने का प्रयास कीजिए, जैसे दामोदर नदी, दामोदर नदी एक समय था जब दामोदर नदी को बंगाल का देखिए शोक कहा जाता था, बंगाल का शोक कहा जाता था, जैसे वर्तमान में, ठीक है, शोक कोसी नदी को बोला जाता है Bihar के संदर्भ में। लेकिन अभी वर्तमान में देखिए दामोदर नदी में कई सारी परियोजनाओं को यहाँ पे चालू किया गया, कई सारी परियोजनाओं को चालू किया गया, कई सारे इसमें डैम बनाया गया, जिसकी वजह से बाढ़ की तीव्रता यहाँ पे क्या हो गई, कम हो गई। नदियों के पानी को विभिन्न क्षेत्रों में सिंचाई के लिए वर्तमान में प्रयोग, ठीक है, बड़ी मात्रा में किया जाता है। Bihar में भी इसका अप्लाई किया जा सकता है कि Bihar में देखिए पूरी तरीके से क्या है, नदियों का जाल है, नदियों का यहाँ पे जाल बिछा हुआ है। तो सरकार यहाँ पे रिवर इंटरलिंकिंग परियोजना को भी चला सकती है। नदी जोड़ो परियोजना को, नदी जोड़ो परियोजना को सरकार के द्वारा यहाँ पे बड़ी आसानी से यहाँ पे चलाया जा सकता है। उत्तर पूरब की नदियों को आप कह सकते हैं कि उत्तर Bihar की नदियों को दक्षिण Bihar की नदियों से जोड़कर बाढ़ के प्रभाव को यहाँ पे कम किया जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे लिफ्ट सिंचाई परियोजना, ये वही लिफ्ट है ऊंचे क्षेत्रों में, जैसे इसका सबसे बड़ा भी वर्तमान में एक, ठीक है, अच्छा जो एग्जांपल है तेलंगाना। तेलंगाना लिफ्ट सिंचाई परियोजना को बड़ी खूबसूरती से यहाँ पे चला रहा है, ठीक है। बाढ़ को नियमित कर कर वह अर्थव्यवस्था को यहाँ पे, ठीक है, मजबूत कर रहा है। तो Bihar में भी यही हो सकता है, जो भी यहाँ पे वर्टिकल जो क्षेत्र है, मैंने बताया था ऊंचाई वाला क्षेत्र है, वर्टिकल क्षेत्र में इस तकनीक का प्रयोग करके ध्यान रखिएगा आसानी से वहाँ पे पानी को पहुँचाया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे डेटा लॉगिंग डिवाइस, ध्यान रखिएगा डेटा लॉगिंग डिवाइस, अभी ये भी काफ़ी चर्चा में रहा है। इसको बनाया गया है ब्रिटिश कोलंबिया विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं के द्वारा। ब्रिटिश कोलंबिया विश्वविद्यालय के विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं के द्वारा इसको यहाँ पे बनाया गया है। अब इसका काम क्या है, तो यह क्या करता है, तो जो भी यहाँ पे नदी की जो धारा होती है, नदी की जो धारा होती है उसके किसी भी हिस्से के पानी को यहाँ पे रिकॉर्ड कर लिया जाता है। पानी का जो स्तर है, ध्यान रखिएगा धारा, ठीक है, पानी का जो लेवल है, पानी का जो यहाँ पे टेम्परेचर है, इसको यहाँ पे रिकॉर्ड यहाँ पे कर लिया जाता है। जो भी इसका डेटा है, ध्यान रखिएगा, डेटा को यहाँ पे एकत्र कर लिया जाता है, इकट्ठा कर लिया जाता है और फिर इसके आधार पे उसका बेहतरीन तरीके से कह सकते हैं कि प्रबंधन यहाँ पे किया जाता है। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट डिवाइस है, बहुत सस्ती है, इसको आसानी से प्रयोग किया जा सकता है। तो कुल मिलाकर हमने यही देखा कभी किस प्रकार से Bihar में बाढ़ को नियंत्रित करने के लिए इन इस प्रकार की चीज़ों को यहाँ पे हम लोग आसानी से अपना के, ठीक है, अच्छा खासा यहाँ पे Bihar का विकास कर सकते हैं, ठीक है। अब आइए हम लोग फाइनली देखते हैं यहाँ पे निष्कर्ष में, ठीक है। तो निष्कर्ष में आपको बताने की कोशिश करना है कि देखिए Bihar में अब ये तो किसी से छुपा नहीं है, अभी तक की बातों से हमें यही लगा कि Bihar हो ना हो यहाँ पे प्राकृतिक आपदाओं का Bihar के पिछड़ेपन में सबसे बड़ा कारण यहाँ पे है, ठीक है, मौजूद है यहाँ पे। लेकिन अब ये प्राकृतिक अगर आपदा है तो इसको देखिए रोका नहीं जा सकता है। मैंने बताया था इसकी इंटेंसिटी को, इसकी इंटेंसिटी को यहाँ पे ध्यान रखिएगा कम ज़रूर किया जा सकता है, कम ज़रूर किया जा सकता है। और इसको कम करने के लिए फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी का, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा यहाँ पे रोल होगा। और वर्तमान समय में ध्यान रखिएगा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी अब छुपा नहीं है बिल्कुल ये, ठीक है, कार्य कर ही रहा है, रामबाण की तरह कार्य कर रहा है। हालांकि साइंस एंड टेक्नोलॉजी का अपना एक निगेटिव इम्पैक्ट भी है, लेकिन जहाँ पे हमको एक सकारात्मक चीज़ें अगर अधिक मिल रहा है तो उसको यहाँ पे प्रयोग करना चाहिए। और यही चीज़ साइंस एंड टेक्नोलॉजी का जो प्रयोग है Bihar में, Bihar में प्राकृतिक आपदाओं को, प्राकृतिक आपदाओं को नियंत्रित करने में इसका उपयोग किया जा सकता है। जैसे कि आपदा पूर्व, ठीक है, चेतावनी है और बाद में जो भी डेटा संग्रह, कि पहले चेतावनी यहाँ पे दे दिया जाए, चेतावनी दे दिया जाए, जब यहाँ पे पूरा पूरा इसको नष्ट वष्ट सब कर दे यहाँ पे, तो जो भी यहाँ का डेटा है इकट्ठा कर लिया जाए कि कितना डैमेज हुआ है और यहाँ पे कितना यहाँ पे, ठीक है, रिकवरी करने की ज़रूरत है, उसके लिए फिर सरकार बजट बना सकती है, कहीं से मदद ले सकती है, लोगों को यहाँ पे इंस्टेंट रिलीफ दिया जा सकता है।
मैंने पढ़ाया था आपको Bihar में गरीबी के कारण, वो एक कारण था यहाँ पे बाढ़। बाढ़ में यहाँ पे देखिए आएगा, उसको कोई रोक नहीं सकता है, लेकिन बाढ़ के बाद से जो रिलीफ होता है देखिए उस रिलीफ को इंस्टेंट लक्षित लोगों तक पहुँचाने में बहुत अधिक समय लग जाता है, जिसके वजह से Bihar में गरीबी बढ़ जाता है। वे लोग उस क्षेत्र को छोड़ के बाहर चले जाते हैं। तो कहीं न कहीं इन सारे ही गतिविधियों के माध्यम से उसको बहुत हद तक संरक्षित किया जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है। तो मेरे ख्याल से इतना पर्याप्त है। ठीक है, अपना आप लोग फीडबैक ज़रूर दें। Thanks for watching. जय हिंद।